Hello everyone, यह है धनलक्षमी बैंक के quarter 3 के result तो आगे यहाँ पर analyze करेंगे इस share के results यहाँ पर कैसे आए हैं तो देखते हैं यहाँ पर इस share के total income को yearly basis में यहाँ पर जो income है वो around 31,218 लाग था जो quarterly basis में 34,342 लाग यहाँ पर हो गया है quarterly basis में यहाँ पर जो share के income है वो यहाँ पर increase हुई है इस share के total expenses की अगर हम बात करें तो yearly basis में 25,787 लाग था जो quarterly basis में 32,111 लाग के करीबन यहाँ पर हो गया है income के साथ-साथ expense भी यहाँ पर increase हुए है net profit yearly basis में 21,73 लाग था जो quarterly basis में 305 लाग के करीबन यहाँ पर हो गया है आगे हम इस share के जो है earning per share को भी यहाँ पर देख लेते हैं तो yearly basis में 86 पैसे था अब जो है 12 पैसे के round यहाँ पर हो गया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share के result है वो medium देखने को मिले है price level की बात करें तो इस मन तक का share का maximum target 54 रुपे या 55 रुपे के round तक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो hold करके रखना चाहे तो आप इस share को यहाँ पर जो है अपने own risk में इस मन तक के perspective से hold करके यहाँ पर रख सकते हैं